आज मैं आपके साथ दही और प्याज की ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जिसे आप आसानी से बिना किसी मेहनत के कम समय में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। इसे बनाने के लिए एक कढ़ाई में दो से तीन चम्मच तेल गरम करेंगे। इसमें एक चौथाई चम्मच जीरा, चौथाई चम्मच राई, छः से सात करी पत्ता, एक चौथाई चम्मच हींग और दो लाल मिर्च को ऐसे तोड़कर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर जीरा और राई जो है अच्छे से चिटक चुके हैं। अब हम इसे बस एक से दो बार अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद इसमें प्याज ऐड कर देंगे। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, उसे ऐसे लंबाई में कट कर लिया है। आप चाहें तो प्याज को बारीक भी काट सकते हैं। अब हम प्याज को मीडियम से लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक अच्छे से पकाएंगे, जिससे कि जो प्याज है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो इसे ऐसे लगातार चलाते जाएंगे और अगर आप प्याज को जल्दी पकाना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दीजिए। ऐसा करने से प्याज जल्दी पक जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्याज जो थोड़ा सा सॉफ्ट हो गए हैं, हल्का सा ट्रांसलूसेंट हो गए हैं। तो अब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो सबसे पहले एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इसके बाद हम इसमें एक चम्मच के करीब बेसन ऐड करेंगे। बेसन ऐड करना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप ऐड करना चाहें तो इसे ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। आप क्या करेंगे कि सारी चीज़ों को अच्छे से तीन से चार मिनट तक मीडियम से लो फ्लेम पर भूनेंगे, जिससे कि जो मसाले हैं वो अच्छे से भुन जाए, साथ ही जो बेसन है उसका भी कच्चापन दूर हो जाए। तो इसे ऐसे लगातार चलाते रहेंगे जिससे कि बेसन और मसाले जले नहीं। और यहाँ पर तीन से चार मिनट हो चुके हैं, बेसन अच्छे से भुन गया है, साथ ही मसाले भी अच्छे से पक गए हैं। तो अब हम इसमें दही ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लगभग एक कप के करीब दही लिया है, इसे अच्छे से फेंट लिया था। अब इसे अच्छे से प्याज और मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर दही ऐड करते समय एक बात का ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम को एकदम धीमा कर देना है और दही ऐड करने के साथ ही हम इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से एक से दो मिनट तक मिक्स करेंगे, जिससे कि दही फटे नहीं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो अब हम इसमें आधा कप के करीब पानी ऐड कर देंगे। अब हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जैसे ही सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएंगी तब हम इसमें आधा चम्मच या स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। साथ ही आधा चम्मच के करीब कसूरी मेथी इसमें ऐड कर देंगे, इससे इसका फ्लेवर जो है बहुत ही अच्छा आएगा। अब सारी चीज़ों को अच्छे से एक से दो बार मिक्स कर लेंगे और जैसे ही दही में अच्छे से उबाल आने लगेगी तब हम गैस की फ्लेम को धीमा कर देंगे और इसे ढककर पाँच मिनट तक मीडियम से लो फ्लेम पर पकने देंगे, जिससे कि दही जो है अच्छे से पक जाए। और लगभग पाँच मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटा देंगे। तो यहाँ पर हमारी दही और प्याज की टेस्टी सब्जी बनकर एकदम तैयार है। आप इसे चावल, रोटी या पराठा किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो सारी चीज़ें अच्छे से पक गई हैं, दही भी अच्छे से पक गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे सर्व करेंगे। तो आप ये रेसिपी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको रेसिपी कैसे लगी। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे कि नई वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें।
लास्ट में हम इसके ऊपर से थोड़े से बारीक कटे हुए हरी धनिया के पत्ते ऐड करेंगे और यहाँ पर हमारी टेस्टी डिश बनकर एकदम तैयार है। आप बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी।